हेलो फ्रेंड्स, आज हम 1000 Question Quiz Series का part 8 लेकर आए हैं, जो कि आपके आने वाले एयरफोर्स और Navy एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। क्विज सीरीज आपके एग्जाम तक कंटिन्यूस रहेगी। हम डेली 20 क्वेश्चन की Live Quiz करते हैं, जिसमें से आपके कितने सही रहे या आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए। हम हर एक क्वेश्चन के लिए आपको 10 सेकेंड का Timer देंगे, उसके बाद उसका आंसर डिस्कस किया जाएगा। तो आज का आपका पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ग्रीक शासक को चंद्रगुप्त मौर्य ने हराया? आपका टाइम शुरू होता है अब। लाइव चैट में आप इसका आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर है सेलुकस। सेलुकस निकेटर को दो कब हराया था? 305 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने हराया था। ठीक है, और उसके बाद सेलुकस ने अपनी पुत्री कॉर्न कॉर्नलिया से चंद्रगुप्त मौर्य का विवाह करा दिया था। किससे? कॉर्नलिया से। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य का विवाह करा दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं को मताधिकार देने वाला विश्व का प्रथम देश कौन सा है? आपका टाइम शुरू होता है अब। लाइव चैट में आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड महिलाओं को मताधिकार देने वाला विश्व का प्रथम देश था। ठीक है, और ये कब दिया था उसने? तो 1893 में। ठीक है, 1893 में 19 सितंबर को, 19 सितंबर 1893 में महिलाओं को मताधिकार दिया था किसने? न्यूजीलैंड ने। ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कैला देवी मेला कहाँ आयोजित होता है? आपका टाइम शुरू होता है अब। तो इसका सही आंसर है करौली। कहाँ लगता है? करौली। करौली में प्रतिवर्ष चैत्र माह में, कब लगता है? चैत्र, चैत्र माह में लगता है। ठीक है, चैत्र माह में ये आयोजित होता है। ठीक है, उत्तर भारत के प्रसिद्ध शक्तिपीठों में से, ठीक है, शक्तिपीठों में से एक इस मंद-, एक इस मंदिर का भी इतिहास लगभग 1000 वर्ष पुराना है। ठीक है, ये शक्तिपीठों में से एक है उत्तर भारत की। ठीक है, उत्तर भारत की शक्तिपीठों में से एक है कैला देवी मेला। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागज का आविष्कार करने वाला विश्व का प्रथम देश कौन सा है? आपका टाइम शुरू होता है अब।
लाइव चैट में जल्दी से इसके आंसर दीजिए। और जो लोग Live Quiz नहीं लगाते हैं, बाद में लगाते हैं, तो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे उनके कितने आंसर सही रहे। तो इसका सही आंसर है चीन। चीन कागज का आविष्कार करने वाला पहला देश है, क्योंकि सबसे पहले कागज का उपयोग किसने किया था? चीन ने ही किया था। कागज का आविष्कार किसने किया था? तो चीन के एक शख्स ने, काई काई लून, काई लून, इन्होंने कागज का आविष्कार किया था। ठीक है, कब किया था? 202 ईसा पूर्व में। ठीक है, 202 ईसा पूर्व में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंतरिक्ष में जाने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति है? आपका टाइम शुरू होता है अब। लाइव चैट में आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर है यूरी गगरिन। यूरी गगरिन विश्व के अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति हैं। ये किस देश से थे? तो सोवियत संघ। ठीक है, सोवियत संघ रूस। ठीक है, सोवियत संघ रूस के ये व्यक्ति हैं। ठीक है, और जो कब गए थे? बारह अप्रैल, बारह अप्रैल 1961 में गए थे। ठीक है, 12 अप्रैल 1961 में गए थे। और राकेश शर्मा भारत के प्रथम व्यक्ति थे अंतरिक्ष पर जाने वाले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम यह बात किसने कही कि ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं? आपका टाइम शुरू होता है अब। तो इसका सही आंसर है निकोलस कॉपरनिकस ने। ठीक है, निकोलस कॉपरनिकस ने कहा था कि सूर्य ग्रह सूर्य के चक्कर लगाते हैं। ठीक है, और ग्रह के चक्कर कौन लगाते हैं? उपग्रह लगाते हैं। और पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है चंद्रमा। ठीक, ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन राष्ट्रीय गान जनगण मन के प्रेरणा थे। आपका टाइम शुरू होता है अब। लाइव चैट में आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर है रविंद्रनाथ टैगोर। कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर थे। ठीक है, जनगण मन को कब अपनाया गया था? तो चौबीस, चौबीस जनवरी 1950 को भारत के प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के द्वारा आधिकारिक रूप से जनगण मन को 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। और पहली बार जनगण मन कब गाया गया था? तो 27 दिसंबर 1911 में, ठीक है, 1911 में पहली बार जनगणमन गाया गया था, ठीक है। और ये राष्ट्रीय राष्ट्रीय गान है। और राष्ट्रीय गीत कौन सा है? वो वंदे मातरम है, जो कि बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे? आपका टाइम शुरू होता है अब। तो इसका सही आंसर है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ये भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे, ठीक है। और ये कब से कब तक उपराष्ट्रपति रहते? तो 1952 से 1952 से 1962 तक ये भारत के प्रथम राष्ट्रपति रहते। और ये भारत के सॉरी प्रथम उपराष्ट्रपति रहते और ये भारत के दूसरे राष्ट्रपति हैं। दूसरे नंबर के राष्ट्रपति कौन है? तो डॉक्टर राधा राधाकृष्णन सर्वपल्ली हैं, ठीक है। ये दूसरे राष्ट्रपति रहे थे और प्रथम उपराष्ट्रपति रहे थे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन था? आपका टाइम शुरू होता है अब। तो इसका सही आंसर है सुकुमार सेन। सुकुमार सेन भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे। मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सॉरी मुख्य चुनाव आयुक्त का गठन कब किया गया था? तो 25 जनवरी 25 जनवरी 1950 में किया गया था, ठीक है। और उसके 70 साल बाद मुख्य चुनाव आयुक्त बनाए गए थे, जो कि कौन बने थे? सुकुमार सेन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हिंदू पर्व थारू जनजाति द्वारा शोक पर्व के रूप में मनाया जाता है? आपका टाइम शुरू होता है अब। लाइव चैट में जल्दी से आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर है दीपावली। दीपावली थारू जनजाति द्वारा शोक के रूप में मनाया जाता है। थारू जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो शिवालिक और हिमालय पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में ये पाई जाती है, ठीक है। ये भारत और नेपाल दोनों में है, ठीक है, भारत और नेपाल दोनों में पाई जाती है, ठीक। कहाँ कहाँ पाई जाती है? भारत में और नेपाल में। भारत के कौन से अधिकांश राज्य हैं? तो वो है उत्तराखंड, ठीक है, उत्तराखंड, उत्तराखंड, यूपी और बिहार। यहाँ पर थारू जनजाति पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरलाइंस एयर निम्नलिखित में से किसके पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी है? आपका टाइम शुरू होता है अब।
लाइव चैट में आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर है इंडियन एयरलाइंस। किसकी है? इंडियन एयरलाइंस की एयरलाइंस एयर पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी है। ठीक है, ये भारत के सार्वजनिक क्षेत्र की एक विमान सेवा, ठीक है, कैसी है? एक विमान सेवा, विमान सेवा उपलब्ध कराती है। ठीक है, विमान सेवा कंपनी है। इसकी उड़ान आईसी के नाम से जानी जाती है। किसके नाम से जानी जाती है? आईसी के नाम से जानी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका जन्म दिवस शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है? आपका टाइम शुरू होता है अब। लाइव चैट में फटाफट से आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर है डॉक्टर एस राधाकृष्णन, यानी डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस पर शिक्षक दिवस मनाया जाता है, जो कि कब आता है? पाँच सितंबर को। ठीक है, पाँच सितंबर को मनाया जाता है। ठीक, और राधाकृष्णन सर्वपल्ली पहले उपराष्ट्रपति हैं और दूसरे नंबर के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? आपका टाइम शुरू होता है अब। लाइव चैट में फटाफट से आंसर दिया कीजिए आप लोग, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए, जिससे लाइव चैट में आपके साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ पाए। तो इसका सही आंसर है चित्तौड़गढ़। विजय स्तंभ कहाँ है? चित्तौड़गढ़ गढ़ में है। किसने बनवाया था चित्तौड़गढ़? राजस्थान। ठीक है, राजस्थान में है। और ये किसने बनवाया था? तो मेवाड़ नरेश कौन? राणा, राणा कुंभा। ठीक है, राणा कुंभा द्वारा ये स्तंभ बनवाया गया था, विजय स्तंभ। ये क्यों बनवाया था? महमूद खिलजी के नेतृत्व वाली मालवा और गुजरात की सेनाओं पर विजय पाने के बाद ये स्तंभ उन्होंने विजय स्तंभ बनवाया था। और ये कब बना था? तो 1440 से 1448 के बीच में ये बनवाया गया था। ठीक है, 48 के बीच में बनवाया गया था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? आपका टाइम शुरू होता है अब। लाइव चैट में आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर है शेर शाह ने। किसने बनवाई थी? शेर शाह सूरी ने ग्रांड ट्रंक रोड बनवाई थी। ठीक है, जो कि सबसे पुरानी रोड है और सबसे लंबी भी है। ठीक है, और डाक प्रथा, जो डाक प्रथा थी वो भी किसने प्रचलित करवाई थी? डाक प्रथा भी शेरशाह सूरी द्वारा ही प्रचलित की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य ने रचना की। आपका टाइम शुरू होता है अब।
लाइव चैट में आंसर दीजिए सब लोग इसका। तो इसका सही आंसर है अर्थशास्त्र की। कौटिल्य ने किसकी रचना की थी? अर्थशास्त्र की रचना की थी कौटिल्य ने। कौटिल्य या चाणक्य ने। ये एक संस्कृत का ग्रंथ है। किसका ग्रंथ है? संस्कृत का। ठीक है, ये संस्कृत में लिखा गया है, संस्कृत का ग्रंथ है। ठीक है, जिसमें जिसमें किसकी बात की गई है, किस पे विचार किए गए हैं, तो राज्य व्यवस्था, कृषि, न्याय, राजनीति, इन सभी पहलुओं पर इसमें बात की गई है। किसमें? कौटिल्य अर्थशास्त्र में। कौटिल्य किसने की अर्थ, कौटिल्य ने किसको लिखा? अर्थशास्त्र बुक को लिखा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोंगल किस राज्य का चर्चित पर्व है? आपका टाइम शुरू होता है अब। लाइव चैट में फटाफट से आंसर दिया कीजिए, आप लोग आंसर नहीं देते हैं। तो इसका सही आंसर है तमिलनाडु। पोंगल कहाँ का है? चर्चित पर्व तमिलनाडु का है। ठीक है, तमिलनाडु दक्षिण भारत का यह त्योहार है जो सूर्य के मकर राशि में, किसके? सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने पर, प्रवेश करने का स्वागत करा, किया जाता है। और सूर्य को अन्न धन, ठीक है, अन्न धन का स्वामी माना जाता है। ठीक है, और उसी के उत्साह में ये पर्व मनाया जाता है पोंगल, जो कि कितने दिन का होता है? चार दिन तक मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? आपका टाइम शुरू होता है अब। और जो लोग Live Quiz नहीं लगाते हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए आपके कितने सही रहे। ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए प्लीज़। तो इसका सही आंसर है माउंट आबू। ठीक है, माउंट आबू राजस्थान, कहाँ है? राजस्थान में है। ठीक है, माउंट आबू राजस्थान में दिलवाड़ा मंदिर है जो कि पांच मंदिरों का समूह है। क्या है ये? पांच मंदिरों का समूह है। ठीक है, दिलवाड़ा राजस्थान में है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक संघ शासित प्रदेश दिल्ली का राजकीय पशु है? आपका टाइम शुरू होता है अब। तो इसका सही आंसर है नीली गाय। नीली गाय दिल्ली का राजकीय पशु है। ठीक है, और राजकीय पक्षी कौन सा है? तो गौरैया। ठीक है, गौरैया वहाँ का राजकीय पक्षी है। ठीक है, दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखना। नीली गाय पशु है और गौरैया राजकीय पक्षी है दिल्ली का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली के अंतिम मुगल बादशाह थे। आपका टाइम शुरू होता है अब। आंसर दीजिए।
तो इसका सही आंसर है बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर दिल्ली के अंतिम मुगल बादशाह थे, ठीक है, जिन्हें अंग्रेजों ने इक्कीस सितंबर एट अठारह सौ सत्तावन में कैद कर लिया था, ठीक है, और कहाँ भेज दिया था? रंगून, ठीक है, वर्मा के, वर्मा की राजधानी रंगून में भेज दिया गया था, ठीक है, और रंगून में ही उन्हें फांसी दे दी गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का लास्ट क्वेश्चन है, खालसा पंथ के संस्थापक थे। आपका टाइम शुरू होता है अब। इसका सभी आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में करके करेंगे, ठीक है, और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो इसका सही आंसर है गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह खालसा पंथ के संस्थापक थे और इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना कब की थी? तो 1699 में इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी। कब? 13 अप्रैल, ठीक है, और जो कि वैसाखी का दिन है। ये भी पूछा जाता है खालसा पंथ की स्थापना किस दिन की थी? तो वैसाखी के दिन की थी, ठीक है, ठीक है, वैशाखी के दिन की थी, ठीक, ठीक है, वैशाखी के दिन की थी, ठीक। तो ये थे हमारे आज के कुछ 20 क्वेश्चन की Live Quiz. आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, और अगर आपको पसंद आती है तो please like and share. Thank you.